नमस्कार, मैं हूं प्रगति और आप देख रहे हैं खबर हटा की। अब भी यूक्रेन में फंसा हटा के किसान का बेटा, परिजन परेशान, लगातार लगा रहे गुहार। पूर्व मंत्री कुसमरिया हरदुआ उमराव पहुंचे, छात्र से वीडियो कॉन्फ्रेंस कर दिया, हर संभव मदद का भरोसा, सिंधिया से की बात। हटा के हरदुआ उमराव के किसान का बेटा आशीष पटेल यूक्रेन में फंसा हुआ है। परिजन पिछले एक सप्ताह से बेटे के सकुशल घर वापसी की गुहार लगाते सरकार का मुंह ताक रहे हैं। आज पूर्व मंत्री डॉक्टर रामकृष्ण कुसमरिया बाबाजी हरदुआ उमराव गांव पहुंचे और परिजनों से मुलाकात का ढांढस बंधाया। कुसमरिया ने छात्र आशीष पटेल से वीडियो कॉन्फ्रेंस में बात की और वर्तमान हालातों पर चर्चा करते हुए मोदी सरकार की तरफ से हर संभव मदद का भरोसा दिया। पूर्व मंत्री कुसमरिया ने केंद्रीय उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह से बात कर छात्र आशीष पटेल को यूक्रेन से भारत लाने के लिए बात की और स्थिति से अवगत कराया। इधर बेटे की वापसी के इंतजार में परेशान परिजनों का कहना है कि सरकार जल्द कुछ प्रयास करे ताकि छात्रों की घर वापसी हो सके। बेटे के पास खाने पीने सहित जरूरतों का सामान खत्म हो चुका है। भारत सरकार से निवेदन है कि रोमानिया के अलावा भी अन्य जगहों से भी छात्रों की वापसी की कोशिशें करें। वीडियो कॉन्फ्रेंस के दौरान एमबीबीएस के छात्र आशीष पटेल ने पूरे घटनाक्रम और हालातों की जानकारी देते बताया कि वह खारी खारकीव शहर में तीन अन्य भारतीय छात्रों के साथ एक बंकर में हैं। यहाँ से रोमानिया बॉर्डर करीब 1500 किलोमीटर है। वर्तमान हालतों में पहुंचना मुश्किल है। यदि सरकार प्रयास करे तो पास ही में करीब 20 किलोमीटर से रसिया बॉर्डर लगा हुआ है। रसिया से भारत वापसी हो सकती है। खबर हटा के साथ दीपक पटेल की रिपोर्ट।